हेलो दोस्तों, देश के तमाम महिलाओं को अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस की ढेरों सारी शुभकामनाएँ मेरी तरफ से। मैं दुआ करता हूँ कि आप जहाँ भी रहें खुश रहें, आबाद रहें, क्योंकि आप खुशी हैं तो हम खुश हैं, आप सही हैं तो हम सही हैं। हमारा अस्तित्व का निर्माण ही आपसे है। वो महिलाएँ कहीं भी हो, खेतों में काम करने वाले किसान हो, ऑफिस में वर्क करने वाले वर्किंग वुमेन हो, बिजनेस वुमेन हो, या फिर क्रिकेट या फिर खेल, किसी भी प्रतिभा में, किसी भी फील्ड में अपना लोहा मनवा रही महिलाओं को ढेरों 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 सारी शुभकामनाएँ इस अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस की। दोस्तों, हमारा देश आज़ाद हुआ था उन्नीस सौ सैंतालीस में, यानी कि लगभग चौहत्तर साल हो गए हमारे देश को आज़ाद हुए। और आज भी हम बात करते हैं महिलाओं के सशक्तिकरण के बारे में, महिलाओं को उनका हक दिलाने के बारे में बात करते हैं, महिलाओं को बराबर हक, बराबर मौके देने की बात करते हैं। सवाल मेरा ये है कि चौहत्तर साल के बाद भी हमें मौका देने के लिए बात करना पड़ता है, यानी कि उन्हें empowerment कर, उनके empowerment के लिए हमें बात करना पड़ा है, उन्हें सशक्त बनाने के लिए हमें लड़ना पड़ता है। आखिर वो क्या वजह है कि अभी तक, अभी तक हमें लड़ना पड़ रहा है, उन्हें आगे लाने के लिए हमें मेहनत करना पड़ रहा है, हमें कोशिश करना पड़ रहा है। ऐसी क्या वजह है कि महिलाएं अभी भी पीछे हैं? मैं दो वजह बताना चाहूँगा आपको, अपने एनालिसिस और अपने एक्सपीरियंस के हिसाब से मैं दो वजह बताना चाहूँगा। इस बात से कोई इनकार नहीं कर सकता कि ये फैक्ट है कि हाँ, पुरुषों ने कुछ कैद रखा है महिलाओं को, उन कुछ पाँव में बेड़ियाँ बांध रखी हैं। जैसे कुछ गलत मेंटालिटी के लोग ये सोचते हैं कि महिलाओं का घर से निकल के जॉब करना ये उनकी शान के खिलाफ है। दरअसल ऐसा कतई नहीं है। महिलाएं भी अगर उनके मौका दिया जाए तो कुछ हद तक म-, पुरुषों से बेहतर कार्य कर सकती हैं, नो डाउट। तो पहला रीज़न ये था जिस पे मोस्टली देखें, ये एक ऐसा रीज़न है ना जिस पे मोस्टली सारे लोग बात करते हैं कि, अ, पुरुष उन्हें मौका नहीं देते। I agree, बहुत हद तक ये चीज़ें हो रही हैं। दूसरा जो सबसे मेन रीज़न जिस पे मैं बात करना चाहता हूँ वो ये है कि महिलाओं का आगे ना बढ़ पाना, महिलाओं का पीछे रह पाना, इसमें सबसे बड़ा कोई जिम्मेदार है तो एक महिला ही है। जी हाँ, मैं बड़ी माजरत के साथ, I am really sorry to say this word, but this is the fact, you can't deny it. Let me give you the few examples to you. Okay, let me tell you one more thing that I'm not talking about the, all the women, but yeah, still there are like a lots of women exist who have a cheap mentality, who doesn't support the other women. यानी कि कुछ महिलाएं ऐसी हैं जो दूसरे महिलाओं को सपोर्ट नहीं करती। ये बातें मैं क्यों कह रहा हूँ कि एक महिला ही दूसरे महिला को आगे नहीं बढ़ने देती, एक महिला ही दूसरे महिला, एक लेडीज़ ही दूसरे लेडीज़ को सपोर्ट नहीं करती। ये बातें मैं क्यों कह रहा हूँ, मैं, मैं आपको ना एक छोटा सा एग्जाम्पल देता हूँ, गाँव का एग्जाम्पल देता हूँ। शहरों का मुझे बहुत अनुभव नहीं, इसलिए मैं गाँव की एक बात बताता हूँ। एक लड़की, एक लड़की को कुछ लोग रिश्ते के लिए आते हैं, उसको देखने के लिए आते हैं। देखने वालों में लड़के का यानी कि होने वाले हस्बैंड के पिता हैं, उसके भाई हैं, उनके दोस्त हैं, उनके चचा हैं, और साथ ही साथ लड़के मतलब लड़के की मम्मी है, भाभी है, अ, दीदी हैं और, और भी लोग रिश्तेदार हैं। क्या आप इस बात से इनकार करेंगे कि उस लड़की को जो लोग देखने आए हैं ना, उसमें मर्द यानी कि मेल, वो बाद में कमियां निकालते हैं, वो खामोश रहेंगे, वो चुप रहेंगे, लेकिन वो घर से आई हुई, लड़के के घर से आई हुई महिलाएं, चाहे वो सासू होने वाली सास हो, होने वाली ननद हो, होने वाली भाभियाँ होने वाली देवरानियाँ जेठानियाँ हो, उन्हें सबसे पहले कमी नज़र आ जाती है लड़की में। वो क्या एक्सक्यूजेस करती हैं? एक लड़की होके एक लड़की को ना कहती है, एक लड़की होके लड़की को मना करती है, एक लड़की होके एक लड़की को ये कहती है कि ये सही नहीं है, ये खूबसूरत नहीं है। एक्सक्यूजेस क्या देते हैं जी? कभी फोरहेड चौड़ा है तो उसकी नाक तेज है, ओंठ बड़ा है, या फिर फेस कट कुछ और है, या फिर बाल घुंघराले हैं, उसकी हाइट कम है, बॉडी उन्हें कभी कभी तो इतनी घटिया एक्सक्यूज देते हैं ना कि लड़की समझ में नहीं आ रही। भाई समझ में कैसे आएगी? वो कपड़ा है, वो कोई सामान है जो तुम्हें समझ में आएगी, ट्राई करो। नहीं समझ पा रही हो तो तुम्हारी कमी है ना, तुम जाओ बढ़िया से स्टडी करके फिर आओ, फिर समझो। तो नहीं समझ में आ रही इसको रिजेक्ट कर देते। क्या आप इस बात से इनकार करेंगे कि एक लड़कियां ही लड़कियों को रिजेक्ट करती हैं? इसलिए मैं कह रहा हूँ कि अगर कोई लड़की आगे नहीं बढ़ पाती है ना, इसमें बहुत हद तक महिलाओं का योगदान है, महिलाओं का हाथ होती है। मैं दूसरा एक एग्जाम्पल दे रहा हूँ, दूसरा और लास्ट एक मैं एग्जाम्पल दे रहा हूँ आपको। ये ये बहुत ही निहायत और समाज में जब ये चीज़ें मैंने देखा ना, मतलब ये चीज़ें जब मैंने एक्सपीरियंस किया, सच बताएं मुझे बहुत ही बुरा लगा। होता क्या है, एग्जाम्पल के तौर पे मान लीजिए कि अगर किसी लड़की को लगातार तीसरी बार बेटी हो जाए, जी हाँ, मतलब ये जो चीज़ है ना, ये इतनी बुरी चीज़ है, इतनी बुरी चीज़ है ना कि इसको तो ख़त्म होना ही चाहिए। ये वुमेन empowerment की बात छोड़ो, मतलब सोचो, इंसानियत से सोचो, मैं बात क्या कह रहा हूँ। मान लीजिए किसी लड़की की तीसरी बेटी होती है तो लोगों का रिएक्शन कैसा होता है? अगर किसी लड़की को तीसरी बेटी हुई ना, तो पति को कोई टेंशन नहीं होता, ससुर को उतना ज़्यादा मसला नहीं होता, उसके जेठ को या फिर उसके देवर को इतना ज़्यादा मसला नहीं होता। लेकिन ये फैक्ट है कि अगर किसी लड़की को लगातार तीन बेटी हो जाए ना, तो उसकी सासू माँ, उसकी ननद, उसकी देवरानियाँ, उसकी जिठानियाँ, अगर उनसे बहुत हमदर्दी, अगर वो लोग बहुत अच्छे हैं ना, तो वो पता है क्या कहेंगे? वो कहेंगे तीसरी बार भी बेटी हुई है। वो आके सिंपैथी देंगे, अरे जाने दो, बेटा और बेटी में कोई फ़र्क नहीं होता, फिर से एक बार और बेटा हो जाएगा। वो आके सिंपैथी देती है। मेरा सवाल ये है कि मैम या फिर डियर पेरेंट्स, इससे की ज़रूरत क्या है, इसकी सिंपैथी की ज़रूरत क्या है? आप खुश रहिए ना, तीसरी बेटी हुई या बेटा, क्या फ़र्क पड़ता है। और, और कुछ महिलाएं तो इतनी गिरी हुई होती कि आके ताने देती हैं। वो खुद एक महिला होकर ताने देगी कि यार हम्म, हंस के कहेगी। सोचो, गांव में अक्सर, मैं शहर की बात नहीं करूँ क्योंकि उतना एक्सपीरियंस नहीं मुझे, मैं गांव की बात कर रहा हूँ कि वो लोग हंस के ताने देंगे, हम्म, तीसरी बार भी बेटी हूँ, मतलब क्या चीज़ है। सोचो कि खुद बेटी होके दूसरी बेटी की बेटी होने पे वो ताना देती है। क्या इस बात से आप इनकार करेंगे? ये फैक्ट है, गांव में ऐसी चीज़ें होती हैं, सबके घर में नहीं होता सब। मैं let me repeat once again that like all the womens are not same, but yeah still the like lots of women exist like this in this society, ये होता है। इसीलिए मैं इस वीडियो के माध्यम से मैं रिक्वेस्ट करूंगा, प्लीज़ अगर आप वुमेन empowerment की बात करती है ना, महिला सशक्तिकरण की बात करती है ना, प्लीज़ वो एक चीज़ नहीं कहते हैं कि खुदा तब तक उस कौम की हालत नहीं बदलता जिसे खुद अपनी हालत बदलने की फ़िक्र ना हो। तो यकीन कीजिए, जब तक एक महिला दूसरी महिला का सपोर्ट नहीं करेगी ना, जब तक एक महिला दूसरी महिला के लिए खड़ी नहीं होगी ना, तब तक ये आलम नहीं बदलने वाला, तब तक ये हालत नहीं बदलने वाले। हम चाहे लाख वुमेन empowerment पे पैसे खर्च कर लें, हम चाहे लाख रैलियाँ निकाल ले, चाहे लाख फ़ोटो शेयर कर ले, कुछ बदलने वाला नहीं है। प्लीज़ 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 मैं रिक्वेस्ट करूँगी इस वीडियो से प्लीज़ अगर आप वुमेन हैं तो प्लीज़ दूसरे वुमेन के सपोर्ट कीजिए, ख़ासतौर पे जब उसे किसी की ज़रूरत हो। प्लीज़ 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 सपोर्ट करें। Okay so once again let me wish to all the womens a very very happy international womens day to all of you guys खुश रहें, मैं सच कह रहा हूँ, आप खुश रहें, आप खुश हैं तो हम खुश हैं, सच में। बाय बाय, जय हिंद।